मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में जो मंत्री बने हैं उन सबने अपना कार्यभार संभाल लिया है और खास बातचीत करने के लिए मेरे साथ नए विधि मंत्री, हालाँकि पहले भी इनके पास यही जिम्मेदारी थी, अर्जुन राम मेघवाल जी हमारे साथ हैं और एक और पोर्टफोलियो आपको मिला है, संसदीय कार्य राज्य मंत्री भी आप मिले हैं। मेघवाल साहब, बहुत बधाई, शुक्रिया हमें समय देने के लिए। और विधि मंत्री के तौर पर, हालाँकि आप पहले भी यह जिम्मेदारी संभालते रहे, इस टर्म में पहली प्राथमिकता आपकी क्या होगी?
देखिए, पहले तो पुनः जिम्मेदारी देने के लिए प्रधानमंत्री जी का आभार कि उन्होंने विश्वास जताया। जो आपने प्राथमिकताएँ पूछी, अभी आपने देखा होगा कि तीन नए लॉज एक जुलाई से लागू होंगे। इस देश में IPC, CrPC, Indian evidence act की जगह भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम एक जुलाई से लागू हो जाएँगे। नए लॉज जब लागू होंगे तो आप देखेंगे कि हमारे जो लंबित मामले हैं उनमें हमने इस नए लॉज में टाइमलाइन तय की है, तो उनके निस्तारण में तेजी आएगी। टेक्नोलॉजी का इनपुट इन नए लॉज में है, तो ये मुझे लगता है कि बहुत बड़ा चेंज है हमारे इंडियन जुडिशियल क्रिमिनल सिस्टम में, और इस चेंज के कारण नागरिकों को ईज ऑफ लिविंग होगी, नागरिकों को जो सुविधा मिलेगी, ये ही बड़ा अचीवमेंट रहने वाला है हमारे मंत्रालय का।
संसदीय कार्य मंत्री की बात करें तो विपक्ष तो आप देख रहे हैं शुरू से ही क्या मोड है, वो एग्जिट पोल पर ही सवाल खड़े कर चुके हैं और इस बार विपक्ष की ताकत भी बढ़ी हुई है, तो सदन के अंदर सरकार की क्या रणनीति होगी? और ये भी एक सवाल सब लोग जानना चाहते हैं कि शपथ ग्रहण वाला जो सत्र है पहला, वो कब से शुरू होने जा रहा है?
देखिए, ये तो आपको जानकारी हम दे देंगे, लेकिन जैसे आपने कहा कि एग्जिट पोल, देखिए पहले उन्होंने कहा हम एग्जिट पोल के जो चर्चा होगी उसमें भाग नहीं लेंगे, उन्होंने अपने निर्णय बदला और उसके बाद EVM, जिसका वो जिक्र बार-बार करते थे कि EVM के कारण सेटिंग होती है, तो इस चुनाव में ये तय हो गया EVM सही है, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो भी इन्होंने नहीं माना। तो ये तो बड़ा अचीवमेंट हो गया कि EVM जो चुनाव आयोग ने जो हमारे वोटों की गिनती के लिए और वोट देने के लिए जो EVM मशीन का जो सिस्टम अपनाया, टेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन किया, ये एकदम सही निर्णय था चुनाव आयोग का, ये तो सिद्ध हुआ इसमें। अब रही बात आपका फ्लोर मैनेजमेंट की, वो पार्लियामेंट अफेयर्स मंत्री के नाते हमारे किरण रिजिजू जी ने आपको प्रेस को सुबह बताया था। मैं भी बताना चाहता हूँ क्योंकि फ्लोर मैनेजमेंट का काम हम करते आए हैं।
क्योंकि इस बार विपक्ष की संख्या बढ़ी हुई है, ये क्या इस, या इससे आप लोग सचेत हैं?
नहीं, नहीं, ये हमारे लोकतंत्र में हमारी परंपराएँ बहुत स्ट्रांग हैं, बहुत मजबूत है। हमारे सदन ने ऐसी सरकारें भी देखी है जो चालीस से कम संख्या थी फिर भी सरकार चलाई। ऐसी सरकारें भी देखी है जिनकी सौ भी संख्या नहीं थी फिर भी सरकार चलाई। ऐसी संख्या भी देखी है जिनकी दो सौ भी संख्या नहीं थी फिर भी सरकार चलाई। हम तो 240 पे हैं और फिर हमारे एनडीए गठबंधन का सरकार चलाने का अटल जी से लेकर के नरेंद्र मोदी जी के भी यही तीसरा कालखंड है। हमारी चौदह और उन्नीस की जो सरकारें थी वो भी एनडीए की सरकार ही कहलाती थी। देखिए, इस जनता ने जो मैंडेट दिया है, लोकतंत्र में तो जनता ही सर्वोपरि है ना। जनता ने मैंडेट दिया है नरेंद्र मोदी जी को सरकार चलाने का, और जिनका आप नाम ले रहे थे उनको मैंडेट दिया है विपक्ष में बैठने का। हम हमारा काम करेंगे, विपक्ष अपना काम करें, दोनों के काम निर्धारित हैं इसमें संसद में। हम सरकारी काम के लिए बिल लेके आएंगे, कोई कमी रह गई तो वो सुझाव देंगे, ये तो निर्धारित है। फिर भी कई परंपराएं बनी हुई है, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं, कोई भी चुनौती होगी हम इसको अवसर में बदलेंगे।
दो छोटे सवाल मेरे और सर, एनडीए की चूंकि आपने बात की, सहयोगी दलों को जो विभाग मिले हैं, एक तो पहले तो संख्या के तौर पर, अब विभाग के तौर पर विपक्ष कह रहा है कि झुंझुना पकड़ा दिया है मोदी जी ने, सहयोगियों को तो उचित सम्मान दिया ही नहीं है कैबिनेट में, इस पर आप उन्हें क्या जवाब देंगे?
देखिए, हमारी सेंट्रल हॉल में मीटिंग हुई थी, कितना सम्मान दिया जी सहयोगियों को। आप सेंट्रल हॉल की मीटिंग देखिए और कैसे हमारे सहयोगियों ने प्रधानमंत्री मोदी जी पे विश्वास प्रकट किया, उसके बाद तो कोई बाकी रहता ही नहीं है।
ये जो विभागों की बात है, संख्या की बात है, इस पर आप क्या जवाब?
इनका इन, इनका खुद का ही ऐसा हाल है, इनके कई कह रहे हैं कि हमें बुलाया ही नहीं। वो खुद तो देख लें अपने गिरेबान में। हमारे यहाँ तो बहुत सम्मान दिया गया है और सब मिलजुल करके हम काम करेंगे। एनडीए की सरकार के नाते हम सब समझते हैं, समझते हैं कि हम एनडीए का जो गठबंधन का धर्म है वो निभाना जानते हैं हम, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है।
एक सर सवाल एक मुंबई से, महाराष्ट्र एटीएस ने एक बेहद गंभीर मामला सामने आया है। महाराष्ट्र एटीएस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार किया है और ये आरोप है कि बांग्लादेशियों ने फर्जी दस्तावेज दिखाकर वोटिंग की है इस बार, ये आरोप है। विधि मंत्री के तौर पर आप इस पर कैसे,
देखिए, मैं अभी आज मैंने चूंकि ज्वाइन किया है तो मैं लॉ मिनिस्ट्री के नाते जो हमारे विषय है ना उन पे चर्चा करूंगा। चुनाव आयोग इस संबंध में अपनी बात पैनी नजर रखे,
मंत्री के तौर पर नहीं, एक, एक राजनेता के तौर पर यह कितना गंभीर मामला,
नजर पैनी नजर रखे हुए हैं चुनाव आयोग इस संबंध में।
इसकी जांच आप चाहेंगे?
चुनाव आयोग इस पे पैनी नजर रखे हुए हैं।
मंत्री जी हमसे बात करने के लिए तो साफ तौर पर मोदी सरकार के मंत्री अपने काम में जुट गए हैं और बड़ी अपेक्षाएं हैं। देखना यही है कि मोदी, प्रधानमंत्री मोदी के तीसरे कार्यकाल में किस तरीके से सरकार आगे बढ़ती है। कैमरा पर्सन राजेश के साथ जैनेन्द्र, ABP NEWS, दिल्ली।